ओलंपिक 2012 में ब्रॉन्ज मेडल जीतने वाली भारतीय महिला बैडमिंटन सुपरस्टार साइना नेहवाल ने क्रिकेट को लेकर तीखा हमला किया है। दरअसल, कुछ समय पहले एक पॉडकास्ट पर बोलते हुए साइना नेहवाल ने कहा था कि बैडमिंटन, टेनिस और बास्केटबॉल के मुकाबले क्रिकेट कम जोखिम वाला खेल है। इसके कुछ दिनों बाद कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाड़ी अंगकृष रघुवंशी ने साइना नेहवाल के इस पॉडकास्ट की एक छोटी सी क्लिप शेयर करते हुए लिखा था कि देखते हैं जब बुमराह उनके सिर पर से 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंद फेंकते हैं तो वो क्या करती हैं। जिसके कुछ दिनों बाद अंगकृष ने अपने इस ट्वीट को सोशल मीडिया से हटा दिया था। लेकिन इस बीच उनकी इस पोस्ट के स्क्रीनशॉट सोशल मीडिया पर वायरल होने लगे, जिस पर अब साइना नेहवाल ने पलटवार किया है। बुमराह का नाम लेकर नेहवाल का पलटवार। हाल ही में साइना नेहवाल को शुभांकर मिश्रा के पॉडकास्ट पर बातचीत करते हुए देखा गया। इस दौरान नेहवाल ने इस बात का खंडन किया कि क्रिकेट बैडमिंटन से ज्यादा जोखिम भरा खेल है। साइना नेहवाल ने कहा कि जिस तरह मैं बिना प्रैक्टिस के बुमराह का सामना नहीं कर पाऊंगी, ठीक उसी तरह वे भी बैडमिंटन में उनके तीन तीन सौ किलोमीटर प्रति घंटे की स्मैश का सामना नहीं कर पाएंगे। नेहवाल का कहना है कि आखिर मैं जसप्रीत बुमराह का सामना क्यों करूंगी? हां, अगर आठ साल तक उनके साथ क्रिकेट खेलती तो बुमराह की गेंदबाजी का भी जवाब देती। मेरा मानना है कि हर खेल अपनी जगह सर्वश्रेष्ठ है। हमें अपने ही देश में ऐसी चीजों के लिए लड़ना नहीं चाहिए। क्रिकेट के मुकाबले अन्य खेलों को भी दी जाए सुविधा। साइना नेहवाल का मानना है कि अगर जिस तरह से हमारे देश में क्रिकेट को ज्यादा समर्थन और सुविधाएं दी जाती हैं, ठीक वैसे ही अगर अन्य खेलों के लिए किया जाए तो भारतीय एथलीट विश्व भर में अच्छा प्रदर्शन करेंगे और ओलंपिक में भी ज्यादा मेडल जीतेंगे।